हेलो दोस्तों तो आज हम बनाएँगे खट्टी मीठी मैंगो कैंडी, जो बहुत ही टेस्टी लगती है, बिल्कुल मार्केट के जैसी हमारी कैंडी बन करके तैयार हुई है। और आप इसका टेक्सचर देखिए कितना परफेक्ट है, कितनी बढ़िया है। तो आप भी इस तरह से बना करके स्टोर कर सकते हैं पूरे छः से आठ महीने के लिए और बहुत ही बढ़िया बनती है, बच्चों को ये बहुत ही पसंद आने वाली है। तो फिर चलिए बना लेते हैं खट्टी मीठी मैंगो कैंडी। तो यहाँ पर हमने कच्चे आम का पल्प लिया है। कच्चे आम को हमने बॉईल करके उसका पल्प निकाल दिया है और गुठलियाँ भी, छिलके भी निकाल दिए हैं। और यहाँ पर हमने 500 ग्राम पल्प लिया है। इसको हम डाल देते हैं मिक्सर जार में, जिससे कि इसका हम एकदम फाइन पेस्ट बना सकें और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं मिलाया है। ये प्योर हमने पल्प लिया है। तो इस तरह से इसको हमने पीस लिया है। ये देखिए तो यहाँ पर हमारा पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। अब नॉन स्टिक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम पेस्ट को डाल देंगे। यहाँ पर हमने 500 ग्राम पल्प की मात्रा ली है, तो उसी के अनुसार यहाँ पर हम साढ़े चार सौ से 500 ग्राम चीनी ऐड कर देंगे। 200 ग्राम का हमारा ये कप होगा, उसके अकॉर्डिंग हमने दो कप और चौथाई कप ऐड कर दिया है चीनी। अब इसको हम गैस पर रख करके स्लो फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे और अभी यहाँ पर हमें इसे कंटिन्यू चलाना है जब तक कि चीनी हमारी मेल्ट नहीं हो जाती है। चीनी मेल्ट होने में तीन से चार मिनट ही लगता है और बहुत ही जल्दी ये पक भी जाता है। तो कंटिन्यू चलाते रहेंगे इसको। और ये देखिए चीनी हमारी मेल्ट हो गई है। अब इसको हम पकने देते हैं और तब तक कैंडी के लिए हमें घोल तैयार करेंगे। बाउल में हम लेंगे चौथाई कप के करीब कॉर्नफ्लावर, नाप में ये चार चम्मच होगा। तो यहाँ पर चौथाई कप हमने लिया है इसको और पानी डाल करके इसका हम गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेंगे। इसको हम पहले ही तैयार करके रख लेंगे इस तरह से। इससे हमारी कैंडी में थिकनेस आएगी और बाइंडिंग भी बढ़िया आएगी। तो 500 ग्राम पल्प में चौथाई कप यहाँ पर हम कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। ये देखिए घोल तैयार हो गया है और यहाँ पर हमारा पल्प पकना भी शुरू हो गया है, अच्छे से बॉईल होने लगा है। अब इसको हम कंटिन्यू इस तरह से चलाते रहेंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे, हाई नहीं करेंगे, मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकाएँगे। ये देखिए अभी काफ़ी ये पतला है और ये इसी तरह से हमें मिक्स करना है। इसमें हमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। अब यहाँ पर हम ऐड कर लेंगे कॉर्नफ्लावर का घोल। इसी स्टेज पर ऐड करेंगे जिससे कि ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा और बिल्कुल भी कॉर्नफ्लावर के लम्स नहीं बनेंगे। तो लिक्विड फॉर्म में ही इसको हम मिक्स कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है और बिल्कुल भी इसमें कॉर्नफ्लावर के लम्स नहीं बने हैं। ये कैंडी हम कच्चे आम के पल्प से बना रहे हैं। तो यहाँ पर हमने ग्रीन फ़ूड कलर लिया है। दो से तीन चुटकी यहाँ पर ऐड कर देंगे, ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बस दो चुटकी या फिर तीन चुटकी, इससे ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। और कंटिन्यू चलाते हुए अब इसको हमें पका लेना है। इसको हमें अच्छे से पकाना है। इसको पकने में करीब पंद्रह से बीस मिनट लगेगा। तो फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे और इसको चलाते जाएँगे बीच बीच में और पकाते जाएँगे जब तक ये थिक ना हो जाए। तो आप देखेंगे दो मिनट में ही ये थिक होने लग जाएगा। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे एक नींबू का रस, नाप में ये टू टेबल स्पून होगा।
तो इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और क्रिस्टल नहीं जमते हैं हमारी कैंडी में और टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया लगता है। तो अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है और अब आप देखिए ये थोड़ा थोड़ा थिक होना शुरू हो गया है। तो बस इसी तरह से इसको हमें बीच बीच में चलाते जाना है और इसको पकाते जाना है। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है। हाई फ्लेम पर इसको हमें बिल्कुल भी नहीं पकाना है। और अब आप देखिए ये साइड से चिपकने लगा है, यानी कि इसका जितना भी पानी था, मॉइस्चर था, वो ख़त्म होने लगा है और जो चीनी है वो गाढ़ी होने लगी है और इसमें जो थिकनेस है वो भी परफेक्ट है जमाने के लिए। और इसका साइड देखिए आप, एकदम ही छोड़ने लग गया है, ट्रांसपेरेंट होने लगी है। तो चलिए गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और इसको सेट होने के लिए रखते हैं। तो यहाँ पर हमने एक ट्रे ली है और इसमें हमने लगा दिया है बटर पेपर। इसको हल्का सा ग्रीस करेंगे, ज़्यादा नहीं हमें इसमें ग्रीस लगाना है। हल्का सा ग्रीस करके इस पर हम बैटर डाल देंगे कैंडी का और अच्छे से इसको हमें फैला लेना है। ये देखिए काफ़ी थिक होने लग गया है। कैंडी को सेट करने का यही स्टेज है। जब इतना थिक होने लग जाए बैटर तभी हमें जमाना है इसको। अब इसको हमें अच्छे से फैला लेना है। चाहे तो स्पैचुला पर हल्का सा घी से ग्रीस कर लें और उसको फैला लें इस तरह से, या फिर आप इसी तरह से सेट कर लें, आसानी से हो जाता है ये। तो ये देखिए इसको हमने अच्छे से फैला लिया है, बराबर कर लिया है। अब इसको हम इसी तरह से छोड़ देते हैं रूम टेम्परेचर पर 12 से 15 घंटे के लिए। तब तक ये बढ़िया से जम जाएगा, अच्छे से सेट हो जाएगा। इसको हमें फ्रिज में बिल्कुल भी नहीं रखना है। रूम टेम्परेचर पर इसको सेट करने में 12 से 15 घंटे लग गए हैं। तो ये देखिए अच्छे से सेट हो गया है। चलिए इसको हम डीमोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने चॉपिंग बोर्ड लिया है और इस पर हम डालेंगे चीनी का बूरा, जो कि मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है, या फिर आप घर में भी बना सकते हैं। इसको इस पर हम फैला लेंगे, इससे हमारी कैंडी बिल्कुल भी चिपकती नहीं है। तो इसको हमें अच्छे से फैला लेना है एक दो चम्मच इस तरह से, और इस पर हम कैंडी को इस तरह से डीमोल्ड कर लेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से निकल आई है ये। और अब इसको धीमे धीमे बटर पेपर को हमें रिमूव कर लेना है इस तरह से। बिल्कुल भी नहीं चिपकती है ये। जब ये साइड छोड़ने लग जाए तब समझ जाइएगा कि अच्छे से सेट हो गई है। आप चाहें तो इसको धूप में रखकर भी सेट कर सकते हैं। अगर आपने शाम के समय बनाई है तो आप पूरी रात के लिए इसको सेट होने के लिए पंखे के नीचे रख दें। रात भर में ये अच्छे से सेट हो जाती है। तो ये देखिए बढ़िया से निकल आई है ये। इसके ऊपर भी हल्का सा बूरा डाल देंगे इस तरह से, क्योंकि कटिंग करेंगे जिससे कि चिपके नहीं, तो इस तरह से हल्का सा बूरा लगा लेंगे। इससे बिल्कुल भी नहीं चिपकती है काटने के लिए। और अब इसको हम काटने के लिए लेंगे धागा। धागे से एकदम फाइन कटती है ये, बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। तो एक साइड से हम दूसरी साइड धागे को इस तरह से रख करके फाइन कट कर लेंगे। बहुत ही आसानी से कटती है और एकदम फाइन कटती है इससे ये। तो इसी तरह से हमें कट कर लेना है। ये देखिए कितने बढ़िया से, और दूसरी साइड से इस तरह से हम धागे को निकाल लेंगे। इस तरह से बहुत ही जल्दी कट जाएगी आपकी कैंडी और एकदम फाइन पीस बनेंगे इससे, और देखने में भी लुक बहुत ही अच्छा आएगा। तो इस तरह से हम धागे को निकाल लेंगे।
और इसको हम निकाल करके दिखाते हैं कि इसके साइड कितने फाइन कटे हैं। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया से हमारी कैंडी कटी है। तो इसी तरह से सभी को हमें कट कर लेना है। इस तरह से हम धागे लगाते जाएंगे, चाहे तो साइड से आप धागा काटते भी जाएं और उसके बाद इसको पलट करके हम दूसरी तरफ से धागे निकाल देंगे। इससे बहुत ही जल्दी हमारी कैंडी कटती है और एकदम पीसेस जो हमारे हैं एकदम बराबर बनेंगे। तो अभी कच्चे आम आ रहे हैं मार्केट में, तो आप इस तरह से बना करके पूरे साल के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। पूरे साल तो ये नहीं बचने वाले हैं क्योंकि बच्चे बिल्कुल भी नहीं बचाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगती है ये। जब आप बनाएंगे तो यकीन मानिए आपको इतनी पसंद आएगी कि हमेशा इसको बना करके स्टोर करेंगे। और अब आप देख ही सकते हैं कि कितनी आसानी से कट रहे हैं पीसेस। बहुत ही बढ़िया से हमारे पीसेस इसी तरह से निकलते आएंगे। और यहाँ पर जो चीनी का बूरा हमने लिया है, हल्का सा चाकू पर इस तरह से लगा लेंगे और इसको हम छोटे-छोटे पीसेस में इस तरह से कट कर लेंगे। बहुत ही जल्दी बनता जाएगा ये। और जितने बड़े छोटे पीसेस आपको रखना है उसके अनुसार आप काट लें। तो यहाँ पर हमने चौकोर आकार में छोटे-छोटे पीसेस रखे हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है, खट्टी मीठी एकदम। और अब आप इसका लुक देखिए, टेक्सचर देखिए पास से कितना बढ़िया है। जैसे कि मार्केट में जेली मिलती है ना, सेम वही बन करके तैयार हुई है और टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया है ये। तो ये देखिए इसका लुक कितना बढ़िया है और देखने में जितनी बढ़िया है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी लग रही है ये। और इस पर भी हम शुगर से कोट कर लेंगे इस तरह से। इससे कैंडी हमारी चिपकती नहीं है आपस में और आसानी से स्टोर हो जाती है। और ऊपर से जो हल्का हल्का मीठा फ्लेवर लगता है वो भी बहुत ही बढ़िया लगता है। तो इसी तरह से हमें सभी को बना करके तैयार करना है। तो ये देखिए सारी कैंडी को हमने कट कर लिया है और ये कैंडी का जो टेक्सचर है एकदम जेली की तरह है। ये देखिए एकदम परफेक्ट है, बहुत ही बढ़िया है। तो आप इस तरह से बना करके पूरे साल के लिए स्टोर करिए, बहुत ही बढ़िया लगती है। जब भी कुछ खट्टा मीठा खाने का दिल करे तो ज़रूर बनाइए। तो यहाँ पर हमने कांच का जार लिया है, इसमें हम इसको स्टोर करेंगे। जार को अच्छे से साफ करके धूप लगाकर ही स्टोर करें इसको। तो आप भी इस तरह से बना करके कैंडी को स्टोर कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैंडी की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू।